दावन का वद करना तुम्हारे बस में नहीं है वनवासे बिचित्र वर्दान प्राप थाई ससूर को प्रभो के प्रतेक वार पे ये विक्राल और शक्तिशाली होता जा रहा है स्वामी लंकेश की शक्ति बढ़ने के साथ साथ मेरे हेदय का कमपन भी बढ़ रहा है नजानी क्या होने वाला है आज पती कितना भी अधर्मी क्यों न हो किन्तु पत्नी सदैफ पती के हित के लिए ही तक पर रहती है महरानी मंदोदरी भी लंकेश का मृत्यू बार कभी नहीं देंगी उस बार को युक्ति से प्राफ्ट करना होगा ये दासियां बहुत चिंति दिखाई दे रही है ये युद एवं ब्रावन की मृत्यू के अतरिक्त अन्य कोई चिंता हो ही नहीं सकती इन्हें कदाचित इनके वारता लाप से ही उस मृत्यू बार तक पहुँचने का कोई सूत्र प्राप्त हो जाए जब से युद आरंब हुआ है मेरे पुत्र के विशे में भी कुछ ग्यात नहीं हो सका कहुँ जाने कि वो जीविद भी है या नहीं मेरे भी दो पुत्र थे युद आरंब होने के पच्चात उनके बारे में कुछ ग्यात नहीं हो पा रहा है पता नहीं क्या होगा उनका मुझे तो हम सब का भविश्य अंदिकार में दिखाए दे रहा है सब भविश्य के लिए चिंतित हैं तो विभीशन जी इस समय वो मृत्यूबान है कहां भावी मंदोधरी को इसके विशह में अवश्य ग्यान होगा रावन का मृत्यूबान प्राप्त करने के लिए मैं उसके महल में चाऊंगा भले ही इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े प्रभुश्री राम के काच के लिए मुझे स्वांग रचना पड़ेगा बंबं भोले बंबं भोले बंबं भोले हर हर बंबं भाम बंबं भोले जोगी घर घर गाता जाए सबका भाग बताता जाए जोगी घर-घर गता जाए, सबका भाग्य बताता जाए बम-बम भोले, बम-बम भोले अरे, देखो, कोई जोगी आ रहा है बम-बम भोले, बम-बम भोले हाँ, बड़े ही पहुचे हुए जोगी लग रहे है ये भूत भविश्य को देखे जोगी, जोगी से कुछ छुपना पाए आगे क्या है होने वाला ये सब जोगी ही बतलाए जोगी बाबा, क्या आप हम सब का भविश्य बता सकते हैं? अवश्य देवी शनी की टेड़ी द्रिश्टी हो या मंगल का कोई क्रीडा या राहु केतू ने भागे में किया हो कोई जमेला कल क्या है होने वाला भागय कहा ले जाए ये सब जोगी ही बतलाए बमबाम भोले, बमबाम भोले परणतो हम आपका विश्वास कैसे कर ले क्या आप छो बताएंगे सत्य ही होगा हर हर बंबाम हर हर बंबाम भाग्य का लेखा मिट ना पाए पर हर ज्वर का होता उपाए आज आएंगे वो जिनकी प्रतीक्षा में आप व्याकुल है शिग्र ही युद्ध समाप तो होगा लंका पुना फलेगी फूलेगी हर हर बंबाम हर हर बंबाम आपके दोनों पुत्र लौट आएंगे, बड़े होकर लंकेश की सेवा करेंगे और आपका पुत्र भी लुपत है ना? हाँ आ जाएगा वो भी वो महाग्यानी बनेगा देवी सबका मार्ग दर्शन करेगा परंतु उससे लाप क्या? जिस तरह लंका के सभी योद्धाओं का अंत हुआ, उनका भी अंत हो जाएगा मुझे ग्यात है देवी इस भीशर युद्ध में आपको अपने परिजनों को खोना पड़ा है किन्तु जो होना था हो गया जो बीत गई सो बात गई जो होना है वो भी होगा फिर आएगी प्रातह नई, फिर से होगी सुख की वर्षा हरमन फिर खिल जाएगा फिर पत जड़ का होगा अंत, एक नोवसंत फिर आएगा बंबाम भोले, बंबाम भोले लंका में परिवर्तन होगा, बदलेंगे लंकेश भी भाग ये उदय होगा लंका का, बदलेगा परिवेश भी भाग येने कैसे खेल रचाए कोई इसको समझ ना पाए किन्तु कल क्या होने वाला? ये बस जोगी ही बतलाएगा बंबाम भोले, बंबाम भोले महारानी जी, महारानी जी, हस्तक शेप के लिए शमझ आओंगे महारानी जी वो बाहर एक टेजस्वी जोच्षी आये हैं, श्रेश्ट भविश्य वक्ता है वो, यदि आप कहें तो उन्हें लंका के राजमंदिर में लेखरो, जो आग्या आपकी बनवासे, बहुत प्रहार कर लिए तुमने अपने इन पाड़ों से, और सब भी विफन हो गए अब प्रहार मैं करूंगा मेरा यास्त तुम्हें तुम्हारे काल के दर्शन करा देगा बंबाम भोले, बंबाम भोले, बंबाम भोले अब मुझे किसी प्रकार देवी मंदोधरी को बातों में उच्छा कर, मृत्यूबान कहां रखा है, ये ग्यात करना होगा बंबाम भोले, बंबाम भोले, बंबाम भोले, बंबाम भोले, बंबाम भोले, बंबाम भोले, ये जोगी, कुछ परिचित से प्रतीत हो रहे है ये, कहीं तो देखा है मैंने इने क्या महारानी मंदोद्री ने मुझे पहचान लिया, यदि ऐसा हुआ, तो बड़ा अनर्थ हो जाएगा मैं इनसे मिल भी चुकी हूँ, कहीं ये प्रणाम महारानी हर हर महादेव महारानी जी, अवश्य ही आप और आपके पती देव बड़े ही शिव भक्त है सत्य है ना मैंने आपको पहले भी कहीं देखा है आप खुश्मरन है कुछ अब क्या करूँ, मिथ्या संभाशन में कर नहीं सकता और सत्य कहा तो अनर्थ हो जाएगा बताईए ना जोतिशी महाराजी क्या मेरी आपसे पूर्फकाल में भी भेट हो चुकी है महरानी जी, हर जोगी की यही कहानी रमता जोगी बहता पानी हिम खेतर से लंका तक जोगी घट-घट भ्रमन करे किस से कहा भेट हो जाए, कब किसको स्मरन रहे पूछना है लंका का भागय या लंकेश की चिंता सताए जोगी बताए मन की बात, जोगी से कुछ चिपना पाए अतुलित युद्वीर लंकेश महा भट है महा बलवान महा भक्त है महा देव के वेदशास्त्र के है विदवान उस पर पती व्रता है आप आपके व्रत से वो है रक्षित फिर क्यों भैसे काप रही है आपके स्वामी है सुरक्षित बनबाम भोले बनबाम भोले बनबाम भोले हर हर महा देव अब ये चिंता तज्ये देवी उनकी चिंता तो है व्यार्त कोई उनको हरा नपाए महा बली वो सर्व समर्त सुख वैभाव से फिर ये लंका सबकी प्रिय बन जाएगी हुजवल भविश्य है इस नगरी का फिर समरिधी आएगी हर हर बम बम किन्तु यहां तो नहीं किन्तु यह कैसे हो सकता है क्या हुआ जोतिशी जी कोई समस्या है क्या हाँ देवी एक तुछिसी आपदा है जो स्वयम लंकेश के आसपास डोल रही है यह आपदा किसी देवता की और से या फिर या फिर कोई यक्ष बनेगा इसका कारण मैं कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ कहीं यह किसी नर की और से तो नहीं हाँ अभी तु जहां तक मेरा अनुमान है यह आपदा किसी वानर की और से आ सकती है तब तो आब अश्य वो वानर हनुमान होगा हाँ बस उस वानर से सतर के रहना होगा वही संकर्द उत्पन न कर सकता है लंकेश के लिए कि तु हनुमान कैसा संकर्द उत्पन कर सकता है देख कर बताईए न प्रतीत हो रहा है जैसे हनुमान किसी किसी वस्तु को ढूणने में लगा हुआ है अनुमान तहा उसे बाहर से लंका में लाया गया है ऐसी वस्तु क्या हो सकती है सोची देवी कोई ऐसी वस्तु जिसे छुपाकर किसी गुप्त स्थान पर रखा गया हो जो किसी के हाथ लग जाए तो लंकेश संकट में पढ़ सकते हैं मेरा ग्रंथ किसी अस्त्र की और इंगित कर रहा है कोई बान है क्या कहीं मृत्यू का बान तो नहीं हाँ वही होगा अवश्य ही हनुमान मृत्यू के बान को खोचने में लगा हुआ है देवी आप शेक्र चाहिए और सुरक्षित कीचे उस बान को आप उचित कह रहे हैं जोतिशी जी मैं अब उसे अपने नेत्रों के समक्षी रखूँगी इतना तेच मादेव के जैसी आभा ये कोई साधारन जोतिशी नहीं है कौन हो तुम मुझे विश्वास है कि तुम जोतिशी का छद वेश धारन करके मेरे समक्षाए हो यदि अब तुम अपनी भलाई चाहते हो तो अपने वास्तविक रूप को धारन कर लो हनुमान शद्म रूप धारन करने के लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ देवी किन्तु इस धर्म और अधर्म के युद्ध का अंत करने के लिए लंका नगरी से पाप का सामराज्य समाप्त करने के लिए आपके समान ही पती व्रतास्त्री माता सीता की अस्मिता की रक्षा करके उन्हें अपने पती को लोटाने के लिए मुझे ये स्वांग रचना पड़ा उसे एक मृत्यू बान के बिना ये सब संभव नहीं है देवी देवी मुझे पर क्रिपा करके मुझे वो बान प्रदान करें नहीं कदापी नहीं किंतु देवी बस इससे पूर्व की मैं अपना सयम खोड़ू चले जाओ यहांसे देवी मुझे क्षमा करें उस बान को लिए बिना मैं यहांसे नहीं चाह सकता हनुमान मैं शाप दे सकती हूं तुम्हें एक पती व्रताश्त्री के शाप में इतनी शक्ती होती है कि सम्पून प्रमान में हाहकार मचा दे शांत देवी शांत आपने पूर्व काल में मुझे एक वचन दिया था जब रिशिवर दुर्वासा ने लंकेश को ख्षमादान दिया था देवी स्मरण के जिये हुआ है अधाय भविश्य में अनुमान के इस उपकार का प्रतिफल देना होगा देवी उसी वचन की पूर्ती के रूप में आप मुझे वो मृत्यूबार प्रदान केजी अन्यथा ये युथ अन्वरत चलता रहेगा और तब नजाने कितना विद्वंस और होगा कदाचित ये संपूर्ण लंका ही एक पती व्रता स्त्री की मर्यादा की रक्षा करते हुए प्रभू के कोप की भेंट चड़ जाए इक स्त्री से उसके पती की मृत्यू का साधन मांग रहे हो तुम हनुमान कोई पती व्रता स्त्री ऐसा कैसे कर सकती है देवी तो क्या आप अपना दिया हुआ वचन भंग कर देंगी देवी अपने सत्य व्रत का पालन कीजी मेरे लिए मेरे सत्य व्रत धर्म से बड़ा मेरा पती व्रत धर्म है इसे निभाते हुए भले ही मेरा सत्य व्रत तूटे या कोई और वचन भंगो मंदोधरी ऐसा कदापी नहीं करेगी कि शमा देवी कि प्रभुष्री राम के कारे के प्रति पूंटया समर्पित मैं अधिक उत्साह में आकर ये भूला बैठा था कि मैं एक पती व्रतास्त्री से उसके पती की मृत्यू का साधन मांग रहा हूं मैं समझ सकती हूं हनुमान अपने आराध्य के प्रति तुम्हारी आगाठ निश्टा के कारण ऐसा हुआ आप धन्य हैं माता सीता की भांती आप भी पति व्रत धर्म की साक्षात प्रतिमूर्ती हैं देवी आपका सत्य व्रत धर्म आपके पति व्रत धर्म के कारण तूट ना जाए इसलिए मैं आपको वचन से मुप्त करता हूं प्रभू कैसे इस युद्ध को समाप्त कर पाएंगे कोई मेरा पीछा कर रहा है क्या? कोई दिखाई नहीं दे रहा है कौन है? जो अद्रिश्य होकर मेरा पीछा करने का दुस्ता हस कर रहा है बार बार पीछे मुण कर मत देखो मैं इस समय मृत्यू काल रूप में हूँ इस रूप के दर्शन मनुष्य को मात्र उनके अंतिम समय में ही दिखाई देते हैं इस रूप के दर्शन का अर्थ है मृत्यू के मुख में चले जाना अच्छा आप यम्राज जी हैं मृत्यू के देवता हाँ अनुमान मैं यम्राज ही हूँ जब यम्राज जी स्वैम यहाँ पर है तो अब मुझे रावण की मृत्यू बार प्राप्त करने से कोई रोख नहीं सकता पतीवरता धर्म ही नारी की सबसे बड़ी शक्ती है जिसके समक्ष बड़े से बड़े योद्धा भी नत्मस तक हो जाते हैं झाल